प्रियर शिक्षारतियों आपका स्वागत है आज हम अनपड़ बनाये रखने की शाजिस पार्ट पर चर्चा करने जा रहे हैं इस पार्ट पर विस्तार से चर्चा के पहले मैं बताना चाहूँगा कि यह पार्ट एक संपादकी के रूप में लिखा गया है और सुप्रसिद्ध रचनाकार त्री राजिंद्र यादों ने 1986 में जो बजट प्रस्तुत किया गया उस बजट के जो महत्वपूर्ण विंदु थे या उस बजट में जो परिशान करने वाली चीज़ें थी जो द्वैलित करने वाली चीज़ें थी उनको इस संपादकी के माध्यम से उद्गाटित किया सिक्षार्थियों बजट में सिक्षा पर कम खर्च दिखाया गया था जबकि जो विलासिता की वस्तुएं थी उनके आयात पर शुर्क कम कर दिया गया था ऐसे बजट को देखकर रचनकार का भृदय व्यथित होता है और उन्होंने ततकालीन सरकार की जो नीतियां थी उनपर कटाक्ष किया उनपर व्यंगी किया और भारती घ्यान परंपरा की स्थापना की और यह बताया की जो तकों की परंपरा हमारे समाज में रही है उसको अक्षून बनाये रखना बहुत ज़रूरी है इसी प्रिष्ट भूमी पर इस पार्ट को हम देखेंगे तो सबसे पहले हम लेखक के बारे में जान लेते हैं राजेंद्र रियादों का जन्म 28 अगस्त 1926 को हुआ था आपने आगरा से शिक्षा प्राप्त की तत्पष्चात मतुरा जहांसी और कौलकता में रहने के बाद राजधानी दिल्ली को अपना स्थाई निवास बनाया उन्होंने कई उपन्यास, कहानियां, अमिक्षात्मक निबंध और नाटक लिखे अगर प्रमुक रचनाओं की बात करें तो उनके प्रमुक उपन्यास हैं सारा आकास, उखडे हुए लोग, शह और मात, एक इंच मुस्कान इसी तरह कहानी संग्रा, देवताओं की मूर्तियां, खेल खिलोने, जहां लक्ष्मी कैद है और समिक्षात्मक निबंध में कहानी स्वरूप और सम्वेदना, उपन्यास स्वरूप और सम्वेदना, कहानी अनुभा और अभिव्यक्ति, काटे की बात तो इस तरह से इस रचनाकार का जो रचना कर्म है, वह बहुत ही व्यापक है और इन्होंने समसामईक समस्याओं को अपनी लेखनी में उठाया है, जिसका प्रतिविंब आप इस पाठ में भी देखेंगे इसका पहला प्रमुक उद्देश्य है पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित संपाद्की का तात्परे स्पष्ट कर सकेंगे दूसरा साहितिक हिंदी और प्रयोजन मोलक हिंदी में अंतर इस्पष्ट कर सकेंगे इसके अलावा संपाद्की के जो प्रमुक तत्व होते हैं विशेवस्तु, समसामाइक्ता, विवेचनात्मक्ता, भाषाशैली, उद्देश्य आदि के आधार पर हम इस संपाद्की की विवेचना कर सकेंगे और पाठ के आधार पर यह अभी इस्पष्ट कर सकेंगे कि किस प्रकार आम लोगों को सिक्षा से वन्चित रखने का सड़यन तर चलाया जा रहा है इसके साथ ही मानों के विकास में शिक्षा की योगदान को भी इस्पष्ट कर सकेंगे और संपादकी और समाचार में अंतर भी इस्पष्ट कर सकेंगे विक्षारतियों अब इस पार्ट को हम विस्तार से समझेंगे लेकिन चुकि आप साहित्य और भाषा के विद्यारती हैं इसलिए यह समझना बहुत ज़रूरी है कि साहित्य हिंदी और प्रियोजन मूलक हिंदी इन दोनों में क्या अंतर होता है साहित्य हिंदी में जो शैलीगत विशेष्टाएं होती हैं उसमें मुहावरेदार भाषा होती है सुक्ति, लोकोक्ति, पध्यादी का प्रयोग भी किया जा सकता है और वह प्रयोजन मुलक हिंदी से भिन्न होती है बलकि प्रयोजन मुलक हिंदी को अगर देखें तो उसका उपयोग हम सरकारी पत्राचार, संचेपन, संपाद की बैंक की कतिविधियों के निप्टान के लिए कामकाजी हिंदी के रूप में करते है अगर हम प्रयोजन मुलक हिंदी के छेत्रों के बारे में बात करें तो उसका पहला छेत्र हो सकता है तक्निकी भाषा जिसका उपयोग हम इंजिनियरिंग, विग्ञान सास्त्र, चिकित्सा सास्त्र आधि के छेत्र में करते है उसके अलाबा कारियालई हिंदी होती है जिसको सरकारी कामकाज या प्रशाशन में प्रयोग में लाया जाता है उसके बाद वानिजिक भाषा जो होती है उसका प्रयोग वानिजिम में और बैंकों में किया जाता है इसके साथ ही जनसंचारी भाषा इसका उपयोग पत्रकारिता, आकाश्वानी, दूरदर्शन और विग्यापनों में प्रयोग में लाया जाता है और जो सामाजिक भाषा होती है उसका प्रियोग सामाजिक कार्य करता करते हैं और साहित्तिक भाषा इसका प्रियोग काव्य, नाटक, साहित्य, सास्त्र, आदिकी भाषा में होता है तो इस तरह से भाषा के विविद रूप होते हैं और आविशक्ता के अनुसार हम उस भाषा का प्रियोग करते हैं यहां जिस भाषा का प्रियोग किया गया है वो हवास्तों में जनसंचार की भाषा का ही एक रूप है जिसे हम संपादकी कहते हैं तो सबसे पहले हम संपादकी को समझ लेते हैं पस्तों में अखबार के बीच के हिस्से में आपने एक प्रिष्ट देखा होगा जिस पर खबरें नहीं होती हैं बलकि लेख, संपादकी, टिपणिया, संपादक के नाम पत्र आदी छपे होते हैं और उसी संपादकी प्रिष्ट के एक हिस्से में उस दिन की जो मुख्य खबरें होती हैं उस पर टिपणियां की जाती हैं जिन्हें संपादकी कहा जाता है और दूसरी ओर जो सापताहिक, मासिक, वारशिक जो पत्रिकाएं होती हैं उसके प्रारंब में भी संपाद्की लिखा जाता है तो यहां जो संपाद्की लिखा गया है वह हंस नामक पत्रिका के प्रारंब में लिखा गया है इस संपाद्की को किसी पत्र या पत्रिका का अगर दर्पन कहा जाए तो यह आतिशयक्ती नहीं होगी क्योंकि इसे पढ़कर ही पत्र की क्या नीती है और उसमें विभिन समस्याओं और घटनाओं पर क्या दिर्श्चिकोण है इसका पता चलता है यह अनपड़ बनाय रखने की साजिश सिर्शक से जो यह संपाद्की प्रकाशित हुआ यह 1986 में जैसा कि मैंने बताया वजट आने के बाद हंस नामक पत्रिका में प्रकाशित किया गया और चुकी हंस एक साहितिक पत्रिका है और राजेंद्र यादव एक बहुत ही प्रतिष्ठित साहितिकार रहे इसलिए उन्होंने शिक्षा और साक्षर्ता जैसे विशे को वेंग्यात्मक शैली में यहां पे प्रस्तुत किया और यह बताया कि हमारे देश में मनोरंजन, एशो आराम और कम्प्यूटर जैसे जो बड़े बड़े आधिनिक उपकरण हैं उन पर बेताहसा खर्च किया जा रहा है लेकिन ज्ञान प्रसार की जो बुन्यादी चीज किताब है उस पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है तो इसी प्रिष्ट भूमी पर इस संपाद्की का ताना बाना बुना गया है प्रिक्षार्तियों अब हम देखते हैं कि संपाद्की के तत्व क्या होते हैं क्योंकि संपाद्की चिंतन पर अधारित होता है और उसमें समसामई घटना का विवेचन होता है इसलिए उसमें जो मुख्य तत्व उभर कर सामने आते हैं वे हैं विशेवस्तू, समसामईक्ता, विवेचनात्मक्ता, द्रिष्टिकोंड की इसपस्टता, भाषा शैली और उद्देश्यर और इनी तत्वों के आदार पर आज जो हम पाठ पढ़ रहे हैं, अनपढ़ बनाये रखने की साजिश, उसका विशलिशन करेंगे तो पहला तत्व विशेवस्तू है, यह अवास्तों में संपाद्की का मूल तत्व है जैसे आपने कहानी, उपन्यास और नाटक पढ़े होंगे, उसमें कथानक प्रमुख होता है उसी तरह से यहाँ पे विशेवस्तू प्रधान है त्वकिशन संपाद्की एक संचिप्त विधा है, इसलिए इसकी विशेवस्तू में विस्तार नहीं होता व्यापक्ता नहीं हो सकती मुख्य रूप से एक ही विशेक उठाया जाता है और तरक वितरक और उदारनों की सहायता से उस विशे का विवेचन किया जाता है और बाद में एक निशकर्ष निकाला जाता है और पाठकों को उस विशे में अपनी राय देने में भी मदद मिलती है इस पार्ठ में भी मुख्य रूप से भारत के जो आम लोग हैं उनको साक्षर बनाने में जो बाधाएं आ रही हैं उनका भी बिचिन किया गया है और इसकी पुष्ट भूमी के बारे में आपको मैंने बताया 1986 के बजट में कागज के दाम बढ़ा दिये गये थे लेकिन पुझिपतियों और अमीर लोगों द्वारा इस्तिमाल की जाने वारे जो चीजें थी उनके आयात में छूट दे दी गई थी इस दृष्टी से यह संपाद की आज की इस्तिती में भी प्रासंगिक है लेखक ने इस सच्चाई को भूमिका में स्पस्ट किया है कि एक और आम जनता को पढ़ाने लिखाने के लिए सरकार को आवश्यक धन जुटाने में कठिनाई हो रही है तो दूसरी और विदेशों के जो महांगे उपकरण है विदेशों में महांगे उपकरण जैसे कंप्यूटर के आयात की अनुमती दी जा रही है इस संपाद की में विरोधाभास की यही स्थिती इस्पस्ट रूप में उभर कर सामने आती है और टेलिवीजन, विज्यापन, घटिया, किताबें, महांगी पत्रिकाएं, विलासिता की सामगरी जैसे अनेक पहलूँँ पर लेखक निशर्चा की है और यह सिद्ध करने का प्रयास किया है कि सभा में बैठे लोगों और पुझिपतियों, वो द्योगपतियों की मिली भगत से ऐसी साजिस हो रही है और यह कोशिश की जा रही है कि हमारा समाज सिख्षित न हो सके और यदि सिख्षित हो भी जाए तो वह उब्भोकतावाद और मनोरंजन के जाल में फसा रहे ताकि उसमें जागरती और शेतना नहीं आ सके इसी तरह से अगर हम दूसरे विंदु पर बात करें तो वह है समसामाइक्ता सिख्षार्तियों संपादकी का विशय कोई ऐसी घटना होती है जो हाल में ही घटी हो या घटने वाली हो आमतोर पर उसी घटना को विशय बनाया जाता है जिसका संबंद अधिक से अधिक लोगों से हो और जो विशय जितने अधिक लोगों को प्रभावित करता है वो उतना ही महत्वपुर्ण होता है इस आधार पर अगर हम पाठ को देखें तो इसमें भी आम जनता की जो समस्याएं हैं और जो विलासिता वर्ग को तवज्यों दिया जा रहा है इसके अलावा भारती ये संस्कृती पर जो प्रहार किया जा रहा है शिक्षा की जो अन्देखी की जा रही है इन सारे पक्षों को धाटित करने की कोशिश की गई है और शिक्षा की कमी तता टीवी, वीडियो, कम्प्यूटर जैसे जो आयातित चीजें हैं उनकी बढ़ती हुई जो ललक है उस हिसाब से देखा जाये तो समसामईक रूप में भी यह आज की भी महत्वपुर्ण समस्या है भारत में विशेशकर जो हिंदी भाषी पाठक हैं, उनके लिए यह विशे काफी प्रासंगिक है क्योंकि हमारे देश में जो साक्षर्टा का प्रतिशत है वह बहुत कम है और जिस सबय यह संपात की लिखा गया, उस समय इस्तिती और भी खराब थी तो साक्षर्टा जैसे महतुपुर्ण विंदु को छोड़ कर अगर विलाशिता को आगे बढ़ाया जाए विलाशिता को छूट दी जाए तो यह भुकतावाद की ही शुरुआत है और आज के समाज में जो इस्तितियां हैं वह भी कमों बेश उसी रूप में दिस्ट्रिगोचर होती हैं प्रिक्षार्थियों जो अगला तत्व है वह है विवेश नात्मक्ता संपाद की में विशे ही स्पस्टता और सुबोत्ता के लिए आवश्यक है क्योंकि इसमें घटना से पहले की इस्थिति उसके संभावित प्रभाव तथा अन्य स्थानों पर इस तरह की घटनाओं की प्रतिक्रिया आदी सभी संदर्भों की बारीक विवेश ना की जाती है और संपाद की में अपनी राय व्यक्त करते हुए भी विशे या समस्या विशेश के सभी पहलूओं को पाठकों के सामने लाना आवश्यक है प्रस्तुत संपाद की विवेश नात्मक्ता की द्रिष्टी से भी स्रेश्ट संपाद की लेखों की कोटी में शामिल हो सकती है क्योंकि इसमें विशे का बहुत ही गहराई और विस्तार के साथ विवेशन किया गया है बजट में कागज की कीमत की व्रिद्धी साबान निशब्दों में आम लोगों को सिक्षा से वंचित रखने के साथ साथ संस्कृती को भरष्ट करने के सडयंत्र को पहचानना तथा उसकी प्रिष्ट भूमी, परिणामों और विविद रूपों को साब साब बयान करने का प्रमाण है संपादकी में मुक्यता पुंजिवाद के विरोध की ही दृष्टी सामने आई है परंतु जिस संदर्म में संपादक ने पुंजिवाद की आलोचना की है उसे देखते हुए यह विश्वसनी और तर्क संगत भी लगती है स्री राजंद्रियादों ने अपने देश के साथ साथ विदेशी घटनाओं और इतिहास के कई पन्नों को पलटते हुए यह साबित करने की कोशिश की है कि शिक्षा और साक्षर्ता विकास की पहली सीढ़ियां हैं और सत्ता तथा अधिकार के भूखे लोग आम जनता को इस सक्ति से वन्चित करने के प्रयास में लगे रहते हैं इसी तरह से अगले तत्तु को देखें वह है द्रिश्टिकोन की स्पस्टता संपादकी में विशे के विवेचन, वरणन तथा विविद पहलूँ के समावेश की साथ साथ एक स्पस्ट राय व्यक्त की जाती है जो जन्मत निर्माण में सहायक होती है और यह राय आलोचना या सराना जहां अधिक से अधिक पाठकों के हित को ध्यान में रख कर दी जाती है वहीं उस पत्र विशेश की अपनी नीती को भी स्पस्ट करती है इस प्रकार संपादकी टिपणी पाठकों को किसी समस्या या विशेश विशेश की संदर्व में पाठकों को रास्ता दिखाने के साथ साथ पत्र के द्रिश्टिकोंड को भी स्पस्ट करती है आप यदि किसी एक दिन के चार-पांच अखबारों को देखें और उसके संपादकी को पढ़ें तो पाएंगे कि एक ही विशेश पर छपे जो अलग-अलग संपादकी हैं उनका दिर्श्टिकोंड अलग है संपादकी के इस तत्व की द्रिश्टि से आज का पाठ एक आदर्श संपादकी है इसमें संपादक ने बिना किसी लाग-लपेट के इसपस्ट राय प्रगट की है कि किस तरह देश की जनता का शोशन करने वालों और जनता को जागरिती, सूज-बूज और चेतना ला सकने वाली पुस्टकों से वंचित करने का सर्यंत रचा जा रहा है शिक्षार्तियों अगर हम इसकी भाषा शैली को देखें तो इसकी भाषा चिंतन प्रधान है और इसमें पत्रिका का द्रिश्टिकोंड स्पस्ट रूप से सामने आता है यह पास्तों में एक मर्यादा में बन्धा हुआ है और यह समाचार से अलग विशे की गहराई द्रिश्टिकोंड की व्यापक्ता को एक रूचिकर शैली में प्रस्थुत करने का प्रयास है तुकि संपादकी में अधिक विस्तार की गुंजाईश नहीं होती है इसलिए इसका आकार संशिप्त होता है और इसमें अगर लेक की तरह विस्तार दिया जाए तो उसका मापधंट गिर जाएगा हाँ लेखक ने कहीं कहीं विशे को स्पस्थ करने के लिए विस्तार दिया है और मानवी घटने पर लंबे लंबे संपादकी लिखने की भी परंपरा रही है चैली की भाती संपादकी भाषा गमभीर होनी चाहिए कभी-कभी हलके विशे के लिए वियंगयपूर्ण हास्यव म снपयी और चुलबुली भाषा का भी प्रिएग किया जा सकता है और मुहावरे और लोकुक्तियां भाषा में प्रवाह लाती हैं और संपादकी की भाषा की गुनवर्ता भी बढ़ती है अगर स्वरूप की तरह भाषा का रूप भी समाचार और संपादकी को अलग करता है व्यंग्य का पुट अन्य विधाओं की तरह संपाद की भाषा को भी रोचक, प्रभावशाली और पठनिय बनाता है इस संपाद की भाषा सुबोध, ओजपूर्ण तथा चुटीली बन पड़ी है विशे की गंभीरता को प्रभावशाली धंग से व्यक्त करती है इसमें व्यंग्य का बहुत जोड़ा धंग से प्रयोग किया गया है अवशक्ता और आवसर के अनुकूल उर्दू तथा अंग्रेजी शब्दों का खुल कर प्रयोग किया गया है संपादकी का जो अन्तिम वाक्य है वह चमतकार और प्रभाव की द्रिश्टी से महत्वपूर्ण है जब यह कहा जाता है कि या खुदा ये प्रायोजित ना खुदा हमें कहां ले जा रहे हैं तो इस प्रकार लेखक का व्यंग ये कहीं-कहीं बहुत ही तीखा हो जाता है एक उदारन देखिए कि अपने रिशी मुनी मुर्ख नहीं थे जिन्होंने कुछ लोगों को जिंदगी से शिक्षा यानि किताब को एकदम बाहर निकाल कर उन्हें सेवा धर्म सिखाया था तो इस तरह के उदारन आपको जगा-जगा देखने को मिलेंगे अगर उदेशिकी बात करें तो इस संपादकी को बहुत ही सफल माना जा सकता है क्योंकि इसमें प्रारंब सेयंत तक भारतिय परिवेश में सिख्षा के महतु को रिखांकित किया गया है और आधनिक यूग के जो नैने उपकराणों तथा परंपरागत रिती रिवाजों की जर्चा करते हुए इसी तथे से पाठकों को अवगत कराने का प्यास किया गया है कि शिख्षा जैसी अत्यन तावश्यक चीज से आप लोगों को वंचित रखा जा रहा है और सरकार तता पूझपती वर्ग व्यर्थ की ऐसी चीजों पर पैसा लगा रहे हैं जिन से केवल मुठी भर लोगों की श्वार्थपूर्ती और मनुरंजन होता है रचनाकार इतिहास, समाज, राजनीती, अर्थनीती और मनोविग्यान का साहरा लेता है लेखक ने बताया है कि अच्छी पुस्तकों ने जहां महापुर्षों और अच्छी संस्कृतियों के विकाश में मदद दी है वहीं तानाशाही ने हमेशा किताबें नष्ट करने पर ध्यान दिया है और विग्यापनों का जाल भी लोगों को सही ज्यान के रास्ते से भटका कर मन बहलाव और भोग विलास के रास्ते पर ले जाने का काम कर रहा है जब कागज की कीमते महंगी होने लगेंगी तो वह वास्तों में आम जनता को उप्यक्षित करने लगेगी और इसी और संपादकिये में लेखक ने मुख्य ध्यान दिलाया है अगर हम इसके शीर्षक की बात करें तो इसमें बहुती सहस्ता और स्पस्त्रता यहां दिखाई देती है क्योंकि थोड़े शब्दों में ही बहुत चुटीले तरीके से अपनी बात को रखा गया है इस संपादकी के मूल विषय और उद्देश्ची को यहां सार तक ढंग से अभिवक्त किया गया है केवल पाँच सब्दों के इसी शक में तीखापन है यद्देपी इसमें विषयों का उलेख हुआ है परंतु मूल स्वर इस तत्य को उजागर करना है कि लोगों को सिक्षा से वंचित रखने की साजिश की जा रही है इससे बचकर जो व्यक्ति शाक्षर हो भी जाते हैं उन्हें अच्छी किताबों से दूर रखने की सुनियोजित सड़यंत्र करने की कोशिश की जाती है सेशक के शब्द सरल सुबोद और सीधे हैं किन्तु जो साजिश शब्द है वह बहुत ही वजंदार अर्थपूर्ण और नुकिला है क्योंकि वह पाठक का ध्यान वर्बस अपनी और खीच लेता है और यही इस संपादकी की महतुपूर्ण विशेचता है पिचारतियों अगर हम इस पार्थ में भाषा परियोग को देखें तो हम दो पक्षों पर यहां बात कर रहे हैं पहला जो ता प्रत्य है उसको यहां बताने की कोशिश की गई है पार्थ का जो पहला बाक्य है रोटी कपड़ा और मकान के बाद जिस देश में पहली कहें या एक मात्र आवशकता, साक्षरता और शिक्षा है वहां ऐसी द्रिश्टी हीनता या तो मुर्खता के कारण है या फिर धूर्थता के कारण यहां देखिए ताप्रत्य का प्रियोग कई बार किया गया है तो हिंदी में सरगों और प्रत्यों से जो सब्द निर्मान की प्रक्रिया है उसे आपको सीखना चाहिए और जो दूसरा सब्द निर्मान का स्वरूप है वह है समास के द्वारा कुछ सब्दों को मिला कर एक पद बना देना जैसे मसीन के समान मानो वह हो जाएगा मसीन मानो या सब में व्यापक है जो वह हो जाएगा सरव्यापक तो इस तरह से आपने देखा कि यहाँ पर भाशा को सिखाने की भी कोशिश की जा रही है इस पार्ट को अगर संशेप में देखें तो पहली बात तो यह है कि यहाँ साहितिक हिंदी और प्रियोजन मुलक हिंदी में अंतर को दिखाया गया है साहितिक हिंदी अलंकारिक लालित्यपुर्ण और मुखे रूप से कविता और गद्दे पर आधारित होती है जबकि प्रियोजन मुलक हिंदी भाशा का व्यावारिक पक्ष है जो मुखेता तकनिकी भाषा, कार्यालाई भाषा आदी के रूप में प्रियुक्त की जाती है दूसरी महत्वपुर्ण बात है कि संपाद की पत्रपत्रिकाओं की वह विधा है जिसमें समसामईक विशे या समस्चा पर चिंतन पुर्ण धंग से टिपनी की जाती है और उसमें पत्रपत्रिका का द्रिश्चिकोन विव्यक्त होता है और तीसरी बात है कि यह जो पाठ है वह विशे बस्तू, समसामईक्ता, विवेशनात्मक्ता, आदी जो महत्वपुर्ण संपाद की के पक्ष हैं उन पर पूरी तरह से खरा उतरता है इसके अलावा इसका जो मुख्य उदेश्च है कि आम लोगों को सिक्षा से वन्चित रखना और पूंजीवादी वरगों को सहुलियत प्रदान करना उसे भी यहां स्पस्ट किया गया है भाषा की द्रिश्चि से भी यह संपाद की समाचारों से अलग है और संपाद की का जो सीर्शक है वो भी प्रभावशाली और व्यंग्यपूर्ण बन पड़ा है तो इस तरह से सिक्षार्तियों यह संपाद की राजेंद्र यादव का एक महत्वपूर्ण संपाद की है जिसमें सरकार की नीतियों पर कटाक्ष किया गया है और आमजन्ता की बात की गई है कि किस तरह से आमजन्ता को शिक्षा से दूर किया जा रहा है और दूसरी और विलासिता की जो चीजें हैं उन पर छूट देकर उन्हें लाभानुद किया जा रहा है तो यह वास्तों में रचनाकार का दर्द है और आमजन्ता का भी दर्द है वास्तों में हमारी जो भारतिय परंपरा रही है उसमें शिक्षा को परिवर्तन का मूल हत्यार माना गया है इसलिए आज भी शिक्षा को प्रश्रे देने की जरूरत है ताकि हम समाज में बदलाव ला सकें और एक उन्नत समाज की परिकल्पना कर सकें तो इसी मुख्य बात को इस संपात्की में रखा गया है मुझे उमीद है कि इस पार्ट को पढ़ने में आपको बहुत सहुलियत होगी धन्यवाद